संस्क्रित आए, प्यारे बच्चों, आज हम शब्द रूप याद करने का बहुती आसान तरीका लेकर आए हैं, अब तक आप लोग कैसे रूप याद करते थे, राम है रामव रामा, रामम रामा रामान, लेकिन इस तरह से नहीं, बलकि अब हम सातो विभक्त्योर संबोधन म पहले एक वचन के सारे रूप याद करेंगे, फिर दी वचन के सभी रूप याद करेंगे, और फिर बहुचन के रूप सारे एक साथ याद करेंगे, तो बच्चों, जैसा कि आप सब जानते हों, कि शब्द रूप सातों विभक्तियों और संबोधन में चलते हैं, विभक् भी हम राम शब्द के रूप याद करेंगे तो बच्चों चलो शुरू करते हैं मेरे साथ बोलेंगे सब संबोधन में हे राम के सान पर आपके वल राम भी बोल सकते हैं देखिए तो बच्चों इस तरह से याद करने में आनंद आ रहा है ना आपको और बच्चों राम शब्द कैसा है राम शब्द के अंत में आ आता है यानि यह अकारांत शब्द है तो बच्चों जितने भी अकारांत शब्द होंगे पुलिंग में उन सब के रूप राम की तरह ही चलेंगे जैसे हम बालक के करें बालके बालकम बालके इन बालकाई बालकात बालकस्य बालके बालक इसी प्रकार हम कुछ और शब्द लेते हैं जैसे इस प्रकार से बच्चों आप इनको 20-25 बार याद कर लीजिए और एक रूप याद करने से सारे रूप याद हो जाएंगे ये ठे हुए एक वच्चन के रूप अब हम दी वच्चन में राम शब्द के सभी वख्तिओं में रूप दो राएंगे देखो बच्चू कितने आसान है प्रत्मा और दित्य विभक्ती में रामा भ्याम बनता है सस्थी और सब्तमी में रामयो रामयो बनता है और संबोधन प्रत्मा की तरह ही बनता है इसी प्रकार हम दूसरे शब्दों की रूप चुला कर देखते हैं बच्चो आनन्दा हरा है न इस तरह से आपको रूप याद करने में अब हम बहु वचन के राम शब्द के सभी वक्तियों में रूप याद करना बताते हैं आपको तो बच्चों देखो इसमें भी चतुर्टी और पंच्मी दोनों में एक जैसे रूप बनते हैं रामेब्या और संभोधन बिलकुल प्रत्मा की तरह होता है इसे प्रकार हम कुछ और शब्दों के रूप देखते हैं वान्रा वान्रान वान्रे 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 वान् आपको रूप याद करने में आनंद आएगा और बहुती जल्दी आपको रूप याद हो जाएंगे एक अकारांत रूप याद करने से सभी अकारांत रूप आप आराम से याद कर सकते हैं तो एक बार फिर से एक वचन के रूप राम के मेरे साथ दो रहाईए तो बच्चों इस प्रकार से उठते बैठते चलते फिरते आप इनको याद करते रहें और बहुत जल्दी आपको ये याद हो जाएंगे और उसी के आधार पर सारे अकारां धूप आपको याद हो जाएंगे धन्यवाद